दही में सिर्फ त्राद ही नहीं बलकि अनेक फाइदे भी हैं दही को मीठा बना कर भी खा सकते हैं और नमकीन भी या फिर ऐसे ही नेचुरल तरीके से इसका मजाल लिया जा सकता है दही के अलावा शायद ही ऐसा कोई फूड हो जिसे कई तरीकों से खाया जा सकता है वहीं दही के कई फाइदे भी है गर्मी के मौसम में दही सबसे फाइदेमन्द फूड है दही आपको गर्म तापमान में हाइडरेट करने के साथ ही एनरजी को बढ़ाता है दही स्ट्रेट्स बूस्टर है जो आपकी बीचैनी को तुरंथ कम कर सकता है इम्निटी को पाचन को बढ़ावा देता है दही हेल्दी वेक्टिरिया से भरा होता है जो आथ की सिहत को दुरुस्त रखता है इसकी प्रोवायोटिक प्रकृती इम्निटी सिस्टम में सुधार करती है दही वाइरल भुकार से लेकर सामाने सर्दी और संकमर तक हर चीज से लड़ने में मदद करता है दिल की सिहत का रखता है खयाल दही कॉलिस्ट्रॉल को कंट्रोल करता है हाट अटेक के जोखिम को दही कम करता है यह शरीर में बलड प्रेशर को नियंतरण करने में भी मदद करता है हड्डियों को मजबूत बनाता है दही कैल्शियम से भरा होता है जो हड्डियों को मजबूत और स्वस्थ रखने का काम करता है दही केल्शियम के साथ मिलकर आपकी हड्डियों के विकास को और तेज करता है दही औस्टूरियो पॉरोसिस जैसी बिमारियों को दूर रखने में भी मदद करता है ये आपकी तवचा को भी खूपसूरत बनाता है जिंक, फासपूरस और विटामिन E दही में प्राकदिक तौर पर होती है दही इसकिन में ऐसा सुधार करती है जो कोई भी क्रीम नहीं कर सकती है दही ना सिर्फ आपकी इसकिन को मौसराइज करता है बलकि दाग धबो को भी दूर कर चेहरे पर ग्रो लाता है गर्मियों के मौसम में लू लगने का खत्रा बना रहता है इससे बचने के लिए आपको दही को जरूर अपनी डाइट में शामिल करना चाहिए इसकी तासीर ठंडी होती है इसलिए ये आपके पेट को ठंडा रखता है और साथ ही खाने को जल्द पचाने में भी मददगार सावित होता है दही में प्रोटीन, कैल्शियम, विटामिन, आईरन और फास्पोरस जैसे तक्व भरपूर मात्रा में मौजूद होती है यो शरीर की कम्यों को पूरा कर शरीर को तंदुरुस्त बनाने में मदद करते हैं आप छोटे बच्चों को भी दही में चीनी मिलाकर सेवन करवा सकते हैं